Hello guys welcome back और आज हम दोबारा से कंटिन्यू करने वाले हैं ranch simulator. तो गाइस जैसे कि आप सभी ने हमारे पिछले एपिसोड में देखा होगा, जहां पे हमने अपने चिकन्स के लिए एक बिग कूप बनाया था एंड आज जो है गाइस हम अपने सारे के सारे चिकन्स को इन दो बड़े बड़े कूप में ट्रांसफर करने वाले। और हाँ गाइस, पिछली वीडियो में जो है हमारे पिक्स लगभग हमारे पास एट पिक्स के बेबीज थे जो कि काफी ज्यादा छोटे थे एंड फाइनली अभी जो है वो काफी ज्यादा बड़े हो चुके हैं। एंड लकीली गाइस एक काफी अच्छी बात बताऊं, इनमें से एट में से लगभग फाइव जो पिक्स थी वो फीमेल थी एंड लगभग उनमें से दो जो है वो ऑलरेडी प्रेग्नेंट है। तो देखो गाइस ये भी फीमेल है, ये भी फीमेल है एंड I hope ये मेल है, ये फीमेल है जो कि प्रेग्नेंट है। ओके एंड uh, यहाँ पे और भी हैं। तो गाइस लगभग हमारे पास पांच फीमेल है एंड हमारा प्लान क्या है गाइस, काफी ज्यादा भाई लोग ये भी बोल रहे थे कि भाई यार काउ बाय करो। तो गाइस यहाँ पे क्या प्रॉब्लम हो रहा है एंड रेंच मैं चला रहा हूँ अभी एंड वो प्रॉब्लम मेरे को पता है एंड आपको पता होगा यार ये जो पिक्स है ना वीट काफी ज्यादा खाते हैं। एंड मेरे पास अभी कुछ दिन पहले तक लगभग कितने डॉलर्स थे एंड आपको दिखा दो यार 2000 के प्लस डॉलर्स थे एंड अभी जो है मेरे पास 1000 डॉलर्स ही बचे हुए हैं। वो ऐसा क्यों गाइस कि हमने जो है ना सारा का सारा पैसा हमारा वीट में गया, बाकी और किसी चीज में नहीं गया। तो हमारा प्लान है गाइस आज जो है सबसे पहले तो मैं एक ट्रेलर बाय करूंगा क्योंकि मेरे को वीट बैग्स लाने में ना काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है। जो मेरा वैन है उसमें लगभग छह वीट बैग्स आते हैं। अभी सबसे पहले गाइस हम लोग क्या करते हैं, जितने भी हमारे पास एग्स है ना उनको यहाँ पे रखते हैं क्योंकि हम जो है एग्स को भी सेल आउट करके आएंगे क्योंकि अभी अपने को पैसे की काफी ज्यादा जरूरत है। भाई ये गलत सीन हो गया, लगता है इसको यहाँ पे प्लेस करना होगा एंड इजीली कुछ इस तरीके से हम लोग उठा लेंगे। तो चलिए गाइस अभी जो है मैं सारे के सारे एग्स उठाता हूँ एंड उसके बाद जो है ना हम ट्रेलर लेने के लिए निकलेंगे क्योंकि आज जो है मेरे को ट्रेलर बाय करना है। ओके गाइस यहाँ पे के सारे के सारे एग्स मैंने ऑलरेडी उठा लिए हैं और एक हमारा चिकन कूप यहाँ पे है एंड इसमें भी जो है ना गाइस काफी ज्यादा एग्स हैं। सो ये भी मैं फटाफट से उठाता हूँ। ओके गाइस यहाँ पे मैंने सारे के सारे एग्स तो उठा लिए और गाइस पिछली वीडियो में जो है ना पिछले दिन हमारे साथ पता नहीं क्या हुआ गाइस, इसमें से जो है ना मेरे मैक्सिमम चिकन्स जो है यहाँ पे मर चुके हैं, पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं, अपन ने जो है ना ये चिकन्स इस वाले कूलर में रखे हुए हैं, सो इसको भी आज हम सेल आउट करके आएंगे। अभी जो है ना गाइस सबसे पहले मैं सारे के सारे चिकन को अपने बिग कूप में ट्रांसफर कर लेता हूं। तो एक सबसे पहले तो मैं इसको पकड़ता हूं एंड इसको डालेंगे हम यहाँ पे। वैसे इनको अंदर डालने हैं, पीछे से सही रहेगा ना। ओके इसको क्लोज करो एंड एक एक करके गाइस मैं सारे के सारों को यहाँ पे डालता हूँ। एंड जितने भी बेबीज है ना, बेबीज को हम क्या करेंगे वो मीडियम कूप जो है उसके अंदर डालेंगे। तो एक एक करके गाइस फिर लगो अपने काम पे।
ओके गाइज, यहाँ ले जो चिकन कूप्स था उसमें से मैंने सारे के सारे बड़े चिकन्स को निकाल के बिग चिकन कूप में रख दिया। एंड अभी जो है उसमें छोटे छोटे बच्चे हैं, सो उनको जो है हम मीडियम कूप में जल्दी डालते हैं। अब गाइस बारी है उस वाले कूप की एंड उसमें से सारे के सारे चिकन्स को मेरे को बगल वाले कूप में डालना है, तो मैं उनको फटाफट से डालता हूँ। अभी सबसे पहले तो रोस्टर को उठाऊंगा एंड ये डोर क्लोज करो क्योंकि गाइस उससे जो है ना चिकन्स काफी ज्यादा बार बाहर भी निकल जाते हैं। सो, अपने को वो गलती नहीं करनी है। एंड इसमें जो है ना मेरे को फूडिंग फूड टर्फ भी बनाना पड़ेगा। एंड इतने मेरे पास वुड वगैरह तो होंगे ना जी कि मैं वो बना सकूं। हाँ होगा गाइस उतना तो ठीक है। मैंने दोनों के दोनों रोस्टर उठा लिए हैं। अभी जो है मैं सबसे पहले इनको सबको वहां पे ट्रांसफर करके आता हूं। सो गाइज ये हमारा लास्ट चिकन है जिसको हम अभी बिग कूप में ट्रांसफर कर रहे हैं। एंड फाइनली अब जितने भी वहां पे बेबीज हैं, अभी जो है ना गाइज यहाँ पे मेरे को इनके लिए खाना खाने के लिए, आई I mean mean, पानी के लिए बनाना पड़ेगा। खाना तो हम यहाँ पे डाल देंगे। आई I mean mean, ये जो पीछे वाले ड्रोल्स है ना, लगता है अपन खाना यहाँ पे डाल सकते हैं। चलो एक बार ट्राई करते हैं, क्या पानी भी हम इसमें डाल पाएंगे वो देखना पड़ेगा। सो मैं सबसे पहले यहाँ पे एक वीट बैग लाता हूँ और रात भी काफी ज्यादा हो चुका है। सो अंधेरे होने से पहले जो है ना अपन ट्राई कर लेते हैं, एटलीस्ट वीट्स का ट्राई कर लेंगे कि ड्रोल से हो जाएगा काम। मुझे लगता तो है, फिर भी देखते हैं। ओके यार ड्रोल में, ओहो गाइज ये तो काम नहीं करेगा। मैं तो समझा इसके ऊपर, पर इसको यहाँ पे से मेरे को रिमूव करना पड़ेगा, वो बैग वेस्ट हो गया। तो अभी जो है ना गाइज आगे का काम हम बाद में करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम सो जाएंगे। मेरे को यहाँ पे फीडिंग टफ बनाना पड़ेगा जिससे ये खाना खाएंगे। सो गाइज यहाँ पे एक और नई सुबह हो चुकी है एंड आज जो है गाइज यहाँ पे हमें काफी ज्यादा काम करना है। बस अपने चिकन्स मरे ना हो क्योंकि गाइज हम लोगों ने इनको रात को खाना नहीं दिया था। एंड अभी जो है अपने अपने को चिकन्स के लिए ना खाने खाने का और पानी पीने का जुगाड़ बनाना होगा, वो मैं फटाफट से बनाता हूँ। तो गाइज ये रहा, स्मॉल ही रखेंगे ना इसके अंदर, स्मॉल ही आ पाएगा। अरे भाई ये चिकन्स तो यहाँ पे सब बाहर निकल गए, क्या करना पड़ेगा? ऐसे करता हूँ मैं पहले अंदर घुसता हूँ, फिर ही अपन लोग अंदर बनाएंगे उसका, ठीक है। ओके ओपन करो, फटाफट से क्लोज कर दो, ये जाए ना यहाँ से। ओके गाइस ये तो गए तो नहीं है। एंड अभी अपन फटाफट से इसके अंदर ये बनाते हैं। तो मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे काफी ज्यादा चिकन हो गए। अभी ये प्लेस क्यों नहीं हो रहा है? ओके तो यहाँ पे काफी ज्यादा चिकन्स होंगे। सो हम ऐसे करते ना तीन प्लेस कर देंगे, ठीक है। एक यहाँ पे प्लेस कर दिया, ओके एक यहाँ पे कर दिया, एक यहाँ पे कर देते हैं।
और एक जो है ना गाइस हम वाटर का बकेट के लिए वाटर के लिए बॉल बना देंगे इनके लिए कि अगर इनको पानी का जरूरत होगा ना तो ये यहाँ पे से पी ले, ठीक है। अभी एक मेरे को वाटर का बनाना पड़ेगा, वाटर बॉल यहाँ पे आ जाएगा ना। ओके सो गाइज यहाँ पे देखो ये तो हमने बना दिया एंड इसके लिए मेरे को लगभग छह छह फ्लैंक्स चाहिए, मैं फटाफट से लेके आता हूँ। और ऐसी गाइज हम दूसरे वाले में बनाएंगे। सो पहले वाले को कंप्लीट करते हैं, दूसरे वाले को हम मे बी बाद में कंप्लीट कर लेंगे। ऑलरेडी मेरे पास फ्लैंक्स काफी ज्यादा है। और हाँ गाइज आज जो है ना मेरे को अपने इलेक्ट्रिक शॉक ले तेल भी लेके आना है, क्योंकि तेल नहीं है भाई इसमें, तेल होगा तभी तो चलेगा। एंड अभी जो है अपना काफी ज्यादा प्रोजेक्ट है, सो धीरे धीरे करके गाइज उसको हम करेंगे कंप्लीट। ओके एक बन के रेडी हो गया, एक फीडिंग टफ तो बन के रेडी हो चुका है। सो एक एक करके हम सारे बनाते हैं। ओके गाइज I think अब जो है ना अपने दोनों के दोनों बन जाएंगे। तो यार अपना पहला चिकन स्कूप के लिए ना हमने फीडिंग टफ भी बना दिया और वाटर बॉल भी बना दिया। अभी जो है मैं दूसरे के लिए बनाता हूँ एंड मिलता हूं मैं सीधा आपसे बाद में। तो गाइज यहाँ पे जो हमारी इस वाले उसकी फीडिंग टफ है और वाटर बाउल है वो बन के रेडी होने वाली थी, पर अभी दो फ्लैंक्स कम पड़ गए। ऑलरेडी यहाँ पे होगा नहीं, यहाँ पे तो कोई फ्लैंक्स नहीं है। और देखो गाइज यहाँ पे भी बेबीज आ गए भाई, अब क्या करें, कोई नहीं, अब ये निकल जाएंगे। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे से दो फ्लैंक्स लेके चलता हूँ एंड उस सबसे पहले उसको कंप्लीट करते हैं। एंड उसमें भी दो फीडिंग टफ में हम जो है ना वीट के बैग्स डाल देंगे। I think मेरे पास वीट भी नहीं है, सो, यार वो भी देखना पड़ेगा। देख के आते हैं फिर भी कितने बैग्स बचे हुए हैं। मैं ऐसे करूंगा वैन ही यहाँ पे लेके आ जाऊंगा। ओके गाइस दो वीट बैग्स हैं, चलो अपना काम तो हो गया है। एंड इसके बाद जो है ना हम ट्रेलर बाय करेंगे और डायरेक्ट चलेंगे गाइस जनरल स्टोर में एंड काफी ज्यादा अमाउंट में वीट बैग्स बाय करने वाले हैं। एंड नेक्स्ट वीडियो में गाइस मे भी अपन काउ बाय करेंगे, ठीक है। ओके सो ये उठाओ एंड uh, सबसे पहले तो ये डालो इसमें एंड कर दो क्लोज। भाई मुझे पता है तुम्हें बाहर निकलने की काफी जल्दी रहती है, पर कोई टेंशन वाली बात नहीं है भाई। वीट तो डाल दिया है, अभी मेरे को पानी डालना होगा। आ, पानी के लिए वाटर बकेट किधर गई? ओके वाटर बकेट यहाँ पे है, इसको उठाता हूँ एंड थोड़ा सा पानी तो होना चाहिए, नहीं खाली है ये भी। सो, अपने कुएं में चलते हैं एंड फटाफट से पानी लेके आते हैं। Let's go. Okay guys लगा दिया मैंने। पहले तो गाइज मेरे को इससे पानी निकालने में काफी ज्यादा दिक्कत हुआ, दिक्कत तो अभी भी होता है, समझ में ही नहीं आता पानी किस तरीके से निकालना है इससे। ओके एक बाउल निकल चुका है, अभी फटाफट से इस बकेट से जो है ना वाटर बाउल में डाल के आते हैं। ओके ये रहा, भर दिया है और के खा रही है, अभी तक तो खाया नहीं है, तो एक बकेट और निकाल के आना है एंड फटाफट से निकाल के उसमें डाल देते हैं।
ओके गाइस निकल गया। सो let's go, फटाफट से चलते हैं। अच्छा ये रहा वाटर बकेट। तो तो भाई हमने अपना पूरा ये काम कर लिया। इसमें कुछ चिकन्स के बेबीज हैं, इनको किस तरीके से निकालना है भाई बाहर इनसे। ओके ये बाहर निकल गए। अभी इनको मैं उठाता हूँ फटाफट से एंड इसके अंदर डाल देता हूँ, क्योंकि ये इनका जगह है। ओके यार एक चिकन का बेबी जो है वो भी बड़ा हो चुका है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं। इनको फूड हम बाद में देते हैं, अभी सबसे पहले वहां से थोड़ा सा घूम के आते हैं, ठीक है। ओके गाइज यहाँ पे मैंने रख दिया है, ये कुछ चिकन्स पड़े हुए थे इसमें, इनको मैं यहाँ पे रखता हूँ जिनको सेल आउट करके आऊंगा। एंड ये एग्स थे काफी ज्यादा, अभी अपने को कुछ भी जरूरत नहीं है। तो चलो गाइज अभी गाड़ी में बैठ के, और हाँ यार मेरे को गैस स्टेशन भी जाना है फ्यूल वगैरह लेने के लिए। तो मेरे पास जितनी भी जेरी कैन है ना अपने टेबल शो को चलाने के लिए, तो वो जेरी कैन हम भर के लेके आएंगे। ओके लगता है मैंने गैराज के अंदर रखा हुआ है, तो मैं वहां से उठा लेता हूँ। तीन है मेरे पास, एंड इस बारी जो है ना गाइज मैं तीनों को भर के आऊंगा। ओके एक है यहाँ पे प्लेस किया, अभी दूसरा भी लेके आता हूँ भाई, ठीक है दूसरा भी लेके आ गया। पहले क्या करें, पहले सेल आउट करके आए या फिर पहले तेल भर के आए? ऐसे करते हैं गाइस, सबसे पहले तो हम पहले गैस स्टेशन निकलते हैं, क्योंकि हमें अपनी गाड़ी में भी तेल भरना है, अपनी जेरी कैन भी भरनी है, एंड उसमें जो है ना काफी ज्यादा टाइम जाएगा। सो हम पहले ऐसे करते हैं ना उधर चलते हैं, एंड उधर से तब आएंगे हम सीधा होटल में, जहां पे हम अपने चिकन सेल करेंगे और एग सेल करेंगे। तो गाइज मैं मिलता हूं आपसे डायरेक्ट गैस स्टेशन में। ओके गाइज फाइनली हम लोग गैस स्टेशन पहुंच चुके हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे अपन फ्यूल भरते हैं। आ, वैसे भी रात हो गया है, नहीं बारह बज रहे हैं, मौसम कुछ ज़्यादा ख़राब है, लगता है काफ़ी ज़्यादा तेज़ बारिश आने वाला है, मुझे ऐसे ही लग रहा है। ओके सबसे पहले मैं फ्यूल भरता हूँ। तो रिफिल होना स्टार्ट हो चुका है, और देखते हैं कितने डॉलर, लगभग पंद्रह डॉलर में हमारी जो गाड़ी की टंकी है वो रिफिल हो चुकी है। अभी मेरे को जेरी कैन भरनी है, तो देखते हैं जेरी कैन में कितना फ्यूल आता है, कितने डॉलर्स का। लगभग गाइस फोर्टी डॉलर का एक जेरी कैन फिल आउट हो रहा है। यार तेल काफी ज्यादा महंगा कर दिया यहाँ पे। देखते हैं कितने रुपए लीटर है। वन डॉलर वन लीटर। चलो इंडिया से तो सस्ता ही है। तो अब जो है ना गाइस हमारी लास्ट जेरी कैन है, उसको भी फटाफट से भरते हैं। ओके गाइज यहाँ पे हमारी सारी की सारी जेरी कैन्स भर चुकी है एंड इसको यहाँ पे डालो। अरे यार नीचे गिर गया। ओके इसको ऐसे करते हैं ना, यहाँ पे पुट करते हैं और हम लोग अब सीधा निकलते हैं यहाँ से होटल, क्योंकि हमें अपना सामान सेल आउट करना है।
We need money because guys हमारे पास काफी ज्यादा पिक्स हैं एंड उसके लिए हमें काफी ज्यादा अमाउंट में वीट चाहिए। एंड वीट लेते लेते गाइस मेरी हालत खराब हो चुकी है, इसीलिए मैंने डिसाइड करा आज जो ना मैं अपने के लिए ट्रेलर बाय करूंगा जिसमें काफी ज्यादा अमाउंट में वीट लेके एक ही बारी में जा सकूं। और बेबीज तो नहीं हुए ना इसमें? ओके और बेबीज तो नहीं हुए। अरे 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 पलट गई, बस यही बाकी था। तो ठीक है गाइज मैं यहाँ पे पहुंच चुका हूँ एंड फटाफट से देखते हैं अपना ये सामान जो है ना कितने का बिकता है। एंड हमारे पास जो है गाइज एट चिकन्स थे, लगभग 24 यूएस डॉलर्स एंड 112 एग, जो कि 6 डॉलर का एग एक एग था। एंड अभी जो है ना गाइस हमारे पास इतना सामान लगभग 800 डॉलर का है, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया है। एंड फाइनली गाइस हम लोग इसको सेल आउट करते हैं एंड अभी हमारे पास लगभग 1800 डॉलर्स हैं। एंड फटाफट से यार यहाँ पे से निकलते हैं हम सीधा किधर, जनरल नहीं हार्डवेयर स्टोर, ट्रेलर बाय करना है भाई। उसके बाद हमें काफी ज्यादा अमाउंट में वीट्स वगैरह लेके चलना है अपने रेंज के लिए। भाई मैं तो समझा था गाड़ी दोबारा पलटेगा, पर कोई नहीं गाइस अभी इस बार ही पलटा नहीं है, बच गया है। ओके फाइनली अपन लोग यहाँ पे पहुंच चुके हैं। तो मुझे जो है ना ट्रेलर तो अंदर ही मिलेगा, सो मुझे अपना गाड़ी को अंदर लेके जाना होगा यहाँ पे से। लेट्स गो गाइस, फाइनली हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं। एंड चलो देखते हैं यार ट्रेलर कितने का है, कौन सा ट्रेलर चाहिए अपने को। हाँ इधर तो है ही नहीं, देखते हैं थोड़ा सा कंप्यूटर में। ओके गाइस देखो अपन को चाहिए स्मॉल ट्रेलर, क्योंकि बड़ा ट्रेलर जो है ना गाइस वो लगभग 2000 यूएस डॉलर्स का है एंड हमारे पास इतना पैसा नहीं है कि हम 2000 यूएस डॉलर्स इन्वेस्ट कर पाए। तो मैं ऐसे करता हूँ ना, एक स्मॉल ट्रेलर बाय कर लेता हूँ, और तो ज्यादा कुछ नहीं, लगभग 600 डॉलर्स का है। एंड उसके बाद जो है ना गाइस हम जितना भी पैसा बचेगा उसका हम वीट बैग्स बाय करेंगे। तो लेट्स गो. फाइनली गाइस हम लोगों ने अपने के लिए ट्रेलर भी बाय कर लिया है। अभी फटाफट से उसको इसमें कनेक्ट करते हैं और हम लोग निकलते हैं। ओके कनेक्ट किस तरीके से करना है वो देखना पड़ेगा। लेट्स गो. अभी यहाँ पे हम कनेक्ट करेंगे। हम्म थोड़ा सा बच गया। ओके ओके गाइस फाइनली अपना ट्रेलर कनेक्ट हो चुका है, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया लग रहा है भाई। ये तो काफी ज्यादा दिमाग खराब होगा इसको रोटेट करने में। तो चलिए गाइस अभी जो है ना हम लोग सीधा यहाँ पर से निकलते हैं जनरल स्टोर। भाई अब थोड़ा सा संभल के चलाना पड़ेगा, धूम की तरह नहीं भगाना है भाई। ये देखो कतई गाइस पीछे से कैसे ले रहा है, आप ज्यादा तेज नहीं भगा सकते इसको भाई। अब जो है ना गाइस काफी ज्यादा सामान आएगा अपने ट्रेलर में।
मैं समझ रहा टायर हिल रहे हैं गाइस इसके टायर। हाँ टायर हिल रहे हैं। अरे सस्ता सस्ता ट्रेलर है गाइस, सस्ता ट्रेलर है ये। अरे स्लो चलाना पड़ेगा अपने को, स्लो स्लो चलाना पड़ेगा गाइस, ये ज्यादा फास्ट नहीं चला सकते इसके साथ, काफी डिसबैलेंस है। ओके यार, फाइनली हम लोग अपना जनरल स्टोर में पहुंच चुके हैं। तो अभी देखते हैं गाइस कि इसमें कितना वीट्स आ जाएगा। ऑलरेडी मेरे पास <laughs> कुछ वीट्स बैग मैंने बाय किए हुए थे जो कि मैं ले नहीं गया था। इसमें यार आ जाएंगे ज्यादा, लगभग बारह के करीब आ जाएगा एक बारे में, तो लेके चलते हैं, जितना ज्यादा आएगा उतना बढ़िया अपने के लिए, ठीक है। अरे this is cheating यार, मतलब तीन ही आ रहा है। नहीं अभी सिस्टम सिस्टमेटिक तरीके से लगाते हैं। मुझे लगता है चार आ जाने चाहिए। ओके यार, मैं फटाफट से यहाँ पे पहले वीट बैग्स बाय करता हूँ। कितने करे भाई? लगभग टेन कर लेते हैं, जितना हम एक स्टैक में बाय कर सकते हैं ना उतने करते हैं। लगभग I think ten ही कर सकते हैं ना। और काउ किस लिए बाय नहीं कर रहे गाइस? काउ देखो, डेयरी काउ जो है वो 650 यूएस डॉलर्स में, एंड हम अगर या अभी काउ बाय कर लेना तो हमारे पास वीट का काफी ज्यादा दिक्कत हो सकता है। सो इसीलिए जो है अभी हम काउ में इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं। मे बी आने, आने वाली वीडियोस में डेफिनेटली हम काउ में भी इन्वेस्ट जरूर करेंगे। तो भाई दस मैंने वीट बैग्स बाय किए हैं, एंड सबसे पहले तो मैं इनको यहाँ पे प्लेस करता हूँ। ओके यार यहाँ पे नहीं आ रहा है, थोड़ा सा स्पेस छूट रहा है इसका। ये ऐसा मैं ट्राई करें रोटेट करके, चलो रोटेट करके गाइस एक बार ट्राई करके देखते हैं कितने बैग्स आते हैं। वैसे में वैसे में लग रहा है यार वैसे में दो ही आएंगे, अपना ऐसे में नहीं चलेगा लगता है मेरे को, इस तरीके से लेके जाना पड़ेगा। मतलब इसमें जो है ना गाइस हम लोग छह बैग्स ज्यादा लेके जा सकते हैं। अभी बस गाइस इतना ही लेके जा पाऊंगा मैं। और इनको जो है ना, इनको मैं रोटेट करके रखता हूं। तो ठीक है गाइस ये रहे, और तो यहाँ पे आएंगे नहीं। एंड ये दो बैग्स एक्स्ट्रा बचे हुए हैं जिनको मैं बाद में लेके जाऊंगा। ओके गाइस फाइनली हम लोग जो है ना यहाँ पे से निकलते हैं। एक बैग और है जिसको मेरे को यहीं पे रखना होगा। तो लेट्स गो गाइस, फाइनली हम लोग निकलते हैं यहाँ पे से। एंड रोटेट करने में भी काफी ज्यादा प्रॉब्लम होगा भाई, ये रोटेट करने में यार काफी ज्यादा दिक्कत आएगा।
Let's go start, इधर से ही रोटेट करते हैं ना। तो अब जो है ना गाइस हम लोग फटाफट से यहाँ से निकलते हैं एंड जितने भी बैग्स छूटे ना उनको हम बाद में लेके जाएंगे। एंड इसमें तो लगता है यार मैं काफी ज्यादा वुड्स वगैरह भी लेके आ सकता हूँ, क्योंकि गाइस हमारा प्लान है कि हम अपने बेस I mean जो हमारा रेंच है उसके बगल वाले जितने भी ट्रीज है ना उनको कट नहीं करेंगे। एंड अभी जो है मैं काफी ज्यादा स्लो लेके जाऊंगा, मैं चाहता नहीं हूँ मेरा जो गाड़ी है ना वो पलटे। भाई लहराता काफी ज्यादा ही है, काफी ज्यादा प्रॉब्लम होता है इसको संभालने में। ओके यार फाइनली हम काफी ज्यादा वीट्स बैग्स लेके आ चुके हैं, वो भी अपने रेंच में। मुझे लगता है जो हमने वीट्स बैग्स ऑलरेडी पहले डाले थे ना अपने पिग्स के फीडिंग टफ में, वो तो खा गए होंगे भाई, वो काफी ज्यादा पेटू हैं। और हाँ गाइज अभी जो है ना मेरे को ये वीट बैग्स रखने के लिए भी जगह बनाना पड़ेगा, वो हम बाद में बनाएंगे। सबसे पहले तो मैं ये वीट्स इनकी इन्वेंट्री में डालता हूँ। गाइज ये क्या सीन हो गया, ये पिग्स मर कैसे गए सारे के सारे? अरे गाइज ये क्या सीन हो गया भाई, ओ भाई क्या सीन हो गया, ये खाना नहीं था इसलिए मरे। देखो गाइस हमने थोड़ी सी गलती करी ना, ये मारे जा चुके हैं भाई। बस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही यार, काफी ज्यादा बड़ा नुकसान हो चुका है। तो गाइस मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, see you guys in next video, bye bye, love you guys and thanks for your lovely support. अपना काफी ज्यादा बड़ा नुकसान हो चुका है एंड मेरे काफी ज्यादा दिमाग खराब हो गया। तो चलिए गाइस बाय बाय।